क्यों, ऐसा क्यों करेगी? अगर कंपनी को फ्यूचर में पैसे की जरूरत है तो कंपनी बोलेगी कि मैं अभी कुछ पैसे बचा के बाकी आपको दे देता हूं। तो कंपनी ने कुछ पैसे बचा लिए, इसमें से कुछ पैसे यहां से बचा लिए। कितने बचा लिए? सपोज पांच हजार, बचे कितने? दस हजार। दस हजार इसको दे दिए। सर दस हजार इसको मिलेगा तो एक व्यक्ति को कितना मिलेगा? सिंपल दस हजार था रुपए, और कितने लोग लेने वाले थे, शेयर कितने हैं? दस हजार शेयर है। मैं इसको दोबारा रिपीट करूंगा, दस हजार, तो एक पर्सन को कितना मिलेगा? एक रुपए। अगर मान लो आपने तीन हजार शेयर कंपनी के खरीदे हैं तो आपको कितने रुपए मिल जाएंगे? एक रुपए के हिसाब से हर एक शेयर पे एक, एक रुपए। आपने कितने शेयर खरीदे हैं? एक शेयर पे एक, तो टोटल पैसे कितने मिलेंगे आपको? तीन हजार मिलेगा। तो मैं दोबारा एक बार रिपीट करता हूं। सबसे पहले सेल होता है, सेल में से एक्सपेंस माइनस करते हैं तो जो वो हमारे पास रिजल्ट आता है वो होता है ई बी I T. उसमें से इंटरेस्ट माइनस करते हैं। इंटरेस्ट पता है किस पे होता है? डिबेंचर पे या लोन पे? मैं डिबेंचर पे मान रहा हूं। अब ये डिबेंचर क्या है हम वो भी समझेंगे। तो उस पे इंटरेस्ट माइनस करने के बाद आ गया हमारा ईबीटी, फिर हमने माइनस करा टैक्स, टैक्स के बाद क्या आ गया हमारा ईएटी। अब उसके अंदर दो लोगों का हिस्सा बचा सिर्फ, एक प्रेफरेंस शेयर वालों का और एक इक्विटी वालों का। प्रेफरेंस शेयर वालों को तो जितना परसेंटेज है देना ही देना है, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन इक्विटी वाले को हम बचा भी सकते हैं उसमें से और दे भी सकते हैं। ठीक है, अब मैं हर किसी का थोड़ा-थोड़ा नाम आपको एक्सप्लेन करूं किसको क्या बोलते हैं। जो प्रेफरेंस शेयर को ये एक रुपए मिल रहा है ना, इसको बोलते हैं डिविडेंड, इसको बोला जाता है डिविडेंड। और जो इसको दिया गया ना एक फिक्स परसेंटेज के तरीके से, इसको बोलते हैं प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड। दोनों डिविडेंड है, एक इसको भी डिविडेंड मिला, इसको भी डिविडेंड मिला, लेकिन दोनों के डिविडेंड में कुछ ना कुछ तो फर्क है भाई। इसको एक फिक्स परसेंटेज से मिला और इसको जितना बचा था सारा मिल जाएगा। क्या ऐसा पॉसिबल है इसको कुछ नहीं मिले? अभी एग्जांपल लेंगे, ऐसा भी पॉसिबल है कि इसको कुछ नहीं मिल पाए। और जो पैसे हमने बचा लिए ना, इसको बोलते हैं रिटेन अर्निंग। रिटेन का मतलब क्या होता है हमारा? बचाना, तो इसको क्या बोला जाएगा? रिटेन अर्निंग। तो अब देखो हमारा, मैं बात करता हूं अब फिर से पॉइंट पे, इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर। इक्विटी शेयर वाले को भी डिविडेंड मिलता है, प्रेफरेंस शेयर वाले को भी डिविडेंड मिलता है, लेकिन लास्ट में हिस्सेदार कौन होता है? Equity share holder. अब आप मुझे बताना, अगर आपके पेरेंट्स की मैं बात करूं या आपके घर में कोई भी मेन सदस्य जो होगा, वो सबसे पहले अपना जो, जैसे मान लो घर पे खाना ही बनता है, तो सबसे पहले खाना खा के निकलेगा या सबको खिलाने के बाद निकलेगा? लास्ट में, क्योंकि उसकी जिम्मेदारी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पूरा काम करे। तो अगर मेरे से बोलो कि कंपनी का मालिक कौन होगा, तो जिसकी सबसे ज्यादा जिम्मेदारी बनती है वही मालिक है। और यहां सबसे ज्यादा जिम्मेदारी किसकी लग रही है?
तो ये कंपनी का ऑनर होता है। ये ऑनर होता है, ये भी ऑनर होता है, लेकिन इसके पास इससे कम पावर होता है। पावर की बात करें तो कौन से पावर? ये कोई भी कंपनी के अंदर बदलाव कर सकता है कि कंपनी के अंदर ये नाम होना चाहिए, कंपनी के अंदर हमारे थोड़े से और पैसा कर्जा लिया जाना चाहिए, कंपनी के अंदर हमारा एड्रेस यहाँ होना चाहिए, ये डिसीजन ले सकता है। लेकिन क्या ये ले सकता है? नहीं ले सकता, इसके पास पावर नहीं है। ऐसे पावर को बोलते हैं वोटिंग पावर, इसको हम बोलते हैं वोटिंग पावर। तो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर और रिटेन अर्निंग, सबसे पहले देखो रिटेन अर्निंग क्या होता है, समझ में आया? इक्विटी शेयर होल्डर को जो पैसा देने वाले होते हैं लास्ट में, उसमें से कुछ पैसे जो बचा लेते हैं उसको क्या बोला जाता है? क्यों बचाया जाता है भाई रिटेन अर्निंग? ताकि फ्यूचर में हमें कर्जे की जरूरत ना पड़े। इसके बीच का डिफरेंस एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, आता ही आता है लगभग कि डिफरेंस क्या है, what is the difference between the equity share preference share, तो समझ, समझते हैं हम। इक्विटी शेयर कंपनी का ऑनर होता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर ऑनर नहीं होता। इक्विटी शेयर होल्डर के पास वोटिंग राइट होता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पास वोटिंग राइट नहीं होता। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को एक फिक्स डिविडेंड मिलता है, इक्विटी शेयर होल्डर को कोई फिक्स डिविडेंड नहीं मिलता। इक्विटी शेयर हमारा क्या होता है, आईडीआर जीडीआर इसके अंदर भी आ सकता है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर हमारा नहीं आता। अब आईडीआर जीडीआर और आपका आगे हमारा गिवन है एडीआर, ये क्या है मैं अलग से इस कॉन्सेप्ट पे बात करूंगा। तो इनके बीच में डिफरेंस मैं सिर्फ समझा रहा हूं, बाकी एक बार पढ़ोगे तो क्लियरिटी आएगा। तो कंपनी में हम क्या पढ़ रहे हैं, source of business finance. Source of business finance में कंपनी को कर्जा चाहिए तो इक्विटी इशू करके भी ले सकता है पैसा। अगर इक्विटी इशू करके ले गया तो बदले में उनको मिलने वाला क्या है, डिविडेंड। सबसे पहले या सबसे लास्ट में? सबसे लास्ट में। अगर कंपनी को लॉस होता है तो क्या उसको डिविडेंड मिलेगा? नहीं मिलेगा जी, जब प्रॉफिट होगा तभी मिलेगा। लेकिन प्रेफरेंस शेयर के केस में अगर कंपनी को लॉस होता है तब भी उसको डिविडेंड मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। अब ये सिचुएशन आ गया सर, मिल भी सकता है और नहीं मिल सकता, ये कौन सी बात हुई? देखो प्रेफरेंस शेयर के भी दो टाइप होते हैं। कौन कौन से टाइप होंगे? एक होगा क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, एक होगा नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। अब इन दोनों में डिफरेंस देखते हैं। सर ये इक्विटी में तो ऐसा कुछ नहीं था, इक्विटी में तो सिंपल है, प्रेफरेंस शेयर में दो टाइप मैंने बताए। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के दो टाइप हैं, एक है हमारा क्यूमुलेटिव, एक है नॉन क्यूमुलेटिव। अब बड़ा ही सिंपल है, आराम से समझोगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो मान लो पहले साल कंपनी को लॉस हुआ, ठीक है, दस हजार इसको मिलना चाहिए हर साल। पहले साल कंपनी को लॉस हुआ, लॉस के केस में इसको भी पैसे दे नहीं पाने, देने हैं दस हजार लेकिन दे इसको तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि इसको जब प्रॉफिट होगा तभी मिलेगा। दूसरे साल भी कंपनी को लॉस हुआ तो इसको दस हजार देने हैं, लेकिन दे नहीं पाए, तो पिछले साल के भी दस हजार बाकी है, इस बार के भी नहीं दे पाए, तो टोटल इसको कितने देने रह गए? बीस हजार। इससे तो कोई मतलब नहीं है, तो ऑनर ये बोलेगा चल कोई बात नहीं, जब होगा तो हम ले लेंगे। तीसरे साल भी मान लो लॉस हुआ, फिर ये तो बोलेगा भाई मेरे तो कितने साल के बाकी हो गए, एक तो पहले साल का, दूसरे साल का और एक तीसरे साल का भी रह गया हमारा बाकी, तो मुझे देने हैं, तो इसको भी बाद में देने हैं। अब मान लो चौथे साल कंपनी को एक लाख रुपए का प्रॉफिट बचा है, तो इसको कितने देने हैं? तीस हजार, तीस इसको दे देंगे और चौथे साल का दस, टोटल कितने हो गए? चालीस, बचे कितने? साठ, ये बांट लेगा। तो इसको पिछला जो भी बकाया था वो जोड़ के मिला या नहीं मिला? तो अगर ऐसा कोई शेयर है तो उसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, यानी उसका डिविडेंड जो पीछे रह गया देना वो कंपनी को देना है बाद में। तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को क्या बोलेंगे? क्यूमुलेटिव। अगर सेम ऐसे मान लो एक लाख का कमाया था, एक लाख में बोलते भाई पिछले तीस हजार क्या भूल जाओ उसे, प्रॉफिट नहीं था, नहीं मिलेगा, जाओ। अब कितने बनते इस साल के? दस, दस हजार पकड़ा दिए और नब्बे इसने बांट लिए, तो पिछले जो भी थे इसके वो खत्म हो गए। तो इस तरीके के प्रेफरेंस शेयर को बोलते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। देखो क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा, तो जिस प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड अगर जिस साल नहीं मिल पाता, आने वाले फ्यूचर में उसका पिछला डिविडेंड जोड़ करके दिया जाता है, उस प्रेफरेंस शेयर को बोलते हैं भाई ये तो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है। लेकिन जिस प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अगर पिछला डिविडेंड है कोई बाकी और जिस साल प्रॉफिट होता है और पिछले डिविडेंड को बोलते हैं भाई नहीं मिलेगा, उसे बोलेंगे नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। तो मैं डिफरेंस बताऊं तो इक्विटी शेयर एक ही होता है हमारा इक्विटी शेयर, लेकिन प्रेफरेंस शेयर में दो टाइप हो सकता है, cumulative preference share, non cumulative. अब देखो इक्विटी शेयर को भी वापस खरीद सकते हैं और प्रेफरेंस शेयर को भी वापस खरीद सकते हैं। कौन खरीदेगा वापस? कंपनी ने जब दिए हैं तो कंपनी लेगा। कंपनी बोल सकता है भाई मैंने शेयर आपको दिए थे, वापस दे दो मुझे शेयर, मुझे पैसे की अब जरूरत नहीं है इतना, कंपनी ले सकता है वापस। प्रेफरेंस शेयर से ही बोल सकता है भाई आपको प्रेफरेंस शेयर दिए थे, अब पैसे की जरूरत नहीं है, आप देना चाहते हो तो दे दो। तो जब प्रेफरेंस शेयर को हम वापस लेते हैं तो बोलते हैं हम रिडम्पशन, ठीक है। लेकिन जब इक्विटी शेयर को वापस लेते हैं तो उसको बोलते हैं बाय बैक। दोनों में डिफरेंस है वर्ड में, हमें डिफरेंस ही तो बताना है। जब इस वाले शेयर को वापस खरीदा जाएगा तो बाय बैक वर्ड यूज होगा, और इसको क्या करा जाता है, इक्विटी शेयर को आप वापस लो या ना लो आपकी इच्छा है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर को वापस लेना अब कंपलसरी अनिवार्य कर दिया गया है।
अब डिपेंड करता है कि कौन सा प्रेफरेंस शेयर, कौन सा इक्विटी शेयर। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, सॉरी, कौन सा प्रेफरेंस शेयर को, अब देखो दो तरीके की कंपनी है, एक कंपनी बैंकिंग कंपनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, एक नो, वैसे नॉर्मल, तो नॉर्मल कंपनी अगर प्रेफरेंस शेयर इशू करेगी तो 20 साल में वापस देना ही देना है पैसे, और अदर कंपनी के लिए 30 ईयर है। तो ये सारे वर्ड्स आपको मिलेंगे और मैं इसको लिखवाऊंगा भी, हाईलाइट भी करवाऊंगा। सबसे पहले फिर से देखते हैं, रिटेन अर्निंग तो समझाने की जरूरत नहीं है। देखो रिटेन अर्निंग क्या होता है, जब भी पैसा प्रेफरेंस इक्विटी शेयर होल्डर को देना होता है उसमें से जो पैसा बचा लेते हैं और बाकी हम दे देते हैं। जो पैसा बचा लिया रिटेन अर्निंग, और जो दे दिया उसको क्या नाम बोला था, डिविडेंड। उसको क्या बोला था, डिविडेंड। फिर इक्विटी समझ में आया, प्रेफरेंस शेयर समझ में आया, ये क्या है, हमारे पैसे यहां से लिए जाते हैं, यहां से पैसे लेके अपना काम चला सकते हैं। इक्विटी शेयर सबसे सेफ माना जाता है, कंपनी को फायदा हो या ना हो हमें किसी को तो देना ही नहीं है। लेकिन प्रेफरेंस शेयर थोड़ा सा रिस्की है, क्योंकि अगर कंपनी को मुनाफा नहीं हुआ तो पिछला जोड़ के भी देना पड़ सकता है, तो कंपनी का बर्डन क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। रिटेन अर्निंग तो हम बचा के रखते हैं कि फ्यूचर में कोई न्यू ब्रांच ओपन करना है, यानी अपने फ्यूचर को स्ट्रांग बनाने के लिए उसे क्या करते हैं, रिटेन अर्निंग। जैसे कि आपके घर में भी रहता है, आपके पेरेंट्स मान लो आपके फ्यूचर के स्टडी के लिए पैसे जोड़ जोड़ के रखते हैं, तो वो क्या है, रिटेन अर्निंग है, अर्निंग को बचा लेना। तो ये जो तीनों एग्जाम्पल है ये लॉन्ग टर्म के एग्जाम्पल है। मैंने बोला लॉन्ग टर्म कौन सा होगा, ए दस साल से ऊपर का।